अभी बख्त वो चला है सिनेमा गुरू सेगमेंट का आज हम आपको बताएंगे अभिनेतरी शर्मिला टैगोर जी के बारे में दस ऐसी बातें जो आप नहीं जानतें दोस्तों आप सब जानते हैं शर्मिला टैगोर जी सैफ अली खान जी की मा है लेकिन उन दोनोंने अब तक सिर्फ दो ही फिल्मों में काम किया है पहली थी फिल्म आशिक आवारा और दूसरी एक लव गया दोस्तों सत्यजीत रे की फिल्म अपूर संसार से बॉलिवुड में कदम रखने वाली ये बंगाली बाला जब शक्ति समंद की फिल्म कश्मीर की कली में नजर आई तो इनके डिमपल और इनकी बड़ी बड़ी आँखों के दिवाने दब हो गया शर्मिला टैगोर जी और मनसूर अली खा साब यानि नवाब पटवदी जी की पहले मुलाकात बड़ी ही दिल्चस्थ थी जब इंग्लेंड दोरे से पटवदी सहाब भारत आये थे तो एक पार्टी में उनकी मुलाकात शर्मिला जी से बड़ी और उस वक्त वो अंगरीजी में बातें किया करते थे इंगलिश के जोक्स क्रैक किया करते थे और उनके इस अंदाज ने शर्मिला टैगोर जी का दिल और दुबारा जब इस पे फिल्म बनी तो उसने उसे फली खना दोस्तों नवाब पटवदी से शादी करने से पहले शर्मिला टैगोर ने हिंदू धर्म छोड़के मुस्लिम धर्म अपना लिया था और इसी कारण उनका नाम भी बदल दिया गया था और मुस्लिम धर्म अगसं की पहली बार कोई बॉलीवूड की अभिनेतरी की में नजर आई आ थी और वो पहली अभिनेतरी थी शर्मिला टैगोर जी ने सबसे ज्यादा हिट फिल्में काका यानि राजेशखन्ना साथ के साहथ आ इसी राजेशखन्ना साथ जी चे ब्लोक्पस्टर फिल्में ह उसी दौरान शर्मिला जी की सासुमा उनके घर आने वाली थी और उनने अपने ड्राइवर से कहा कि जिस रास्ते से वो आएंगी उन रास्तों में इस तरह का कोई पोस्टर नजर नहीं आना चाहिए हलाकि इस घटना से उने बाद में बहुत अकलीफ हुई बहुत बुरा लगा और उनने तैय किया कि वो अपनी इमेज तोड़ेगी और उसके बाद उनने अराधना, अमर प्रेम और आविशकार जैसी फिल्मे की और उनकी छवी एक शुद्ध प्योर रोमेंटिक अभिनेत्री की बनी दोस्तों शर्मिला टैगोर जी उन भाग्यशाली अभिनेत्रियों में से हैं जिन्होंने बहुत कम उम्र में ही रुपहले परदे पे स्टार्डम देखा मात्र 13 साल की उमर में शर्मिला टैगोर ने फिल्म अपूर संसार में डेब्यू किया और इस फिल्म के डिरेक्टर थे हिंदुस्तान के एकलोते आस्कर अवार्ड विरिंग डिरेक्टर सत्य जीत रहे दोस्तों शर्मिला टैगोर जी जब बॉलिवूड में नहीं नहीं आई थी तो हो सकता है अनुभाव की कमी हो या बचपना हो इसलिए वो अपने करेक्टर के डीटेल में जाती थी लेकिन जब वो फिल्म नायक की शूकिंग कर रही थी तो वह बहुत सिंसिर हो गई थी अपने करेक्टर अपने चरित्र को लेकिए बहुत थजग हो गई थी और उन्हें एक दिर्श्टर में चश्मा पहनना था पाउर वाना चश्मा तो उनने डेक्टर से पुशा था कि य नाय का, नाय, सुनिये, भाच राप्चिक गाने, गरामर 5, 4, 3, 2, 1. भाई, अब ना जाओ, आज जाने दीजिए, अगले एपिसोड में और धमा का ले के आऊँगा, प्रोमिस करता हूँ आपसे, वादा करता हूँ, और आप भी वादा कीजिए, कि अपने चुटकुले, अपने आडिया, अपने सजेशन, अपने महबद, हमें मेल करते रहेंगे और आप हमारा फेस्बूक पेज भी लाइक कर सकते हैं, टाइप कीजे बिग टॉप 20, और अपने चुटकुले वहाँ भी पोस्ट कर सकते हैं, हम जरूर सुनाएंगे उसे, अचाएं, हैं, आप गाते रहें, खुन गुनाते रहें, और सदार मस्कुराते रहें, और देखत मनोरंजन की फुल्ल गारंटी, यानि बिग टॉप 20, ओल्ली ओन बिग माजी, खुश्ष्ष्ष्ष्ष्